नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान के सभी विश्वविद्यालयों की परीक्षाओं को लेकर जो बड़ी अपडेट आ रही है उसके बारे में। लगभग लगभग दोस्तों परीक्षा तिथियां वो फाइनल कर दी गई है, ये आप देख सकते हैं। और ये केवल एक दोस्तों ब्रज विश्वविद्यालय भरतपुर के लिए नहीं है। आप पहले ही लाइन में दोस्तों पढ़ सकते हैं कि इस बार सभी प्रदेश की विश्वविद्यालयों में जो परीक्षाएं हैं वो लगभग एक ही समय पर प्रारंभ होगी, ताकि शिक्षण सत्र भी एक समान चलता रहे। यानी दोस्तों राजस्थान के जितने भी विश्वविद्यालय हैं, चाहे वो आर यू हो, Mgsu हो, mdsu हो, jnvu हो, mlsu हो, या फिर दोस्तों पंडित दीनदयाल उपाध्याय शेखावाटी विश्वविद्यालय, मत्स्य या अन्य कोई भी विश्वविद्यालय, वो सभी की जो परीक्षाएं हैं वो एक साथ ही प्रारंभ होगी। लगभग लगभग पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। ये दोस्तों आप देख सकते हैं इस बार समान होगी परीक्षाएं फाइनल ईयर की अप्रैल में। बृज विश्वविद्यालय ने संशोधित पाठ्यक्रम जारी किया, वेबसाइट पर डाला। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, यानी पाठ्यक्रम और साथ ही साथ में दोस्तों आपकी परीक्षाओं दोनों से जुड़ी हुई अपडेट है ये। इस बार प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों की परीक्षाएं लगभग एक समय पर प्रारंभ होगी, ताकि शिक्षण सत्र एक समान चलता रहे। प्रथम चरण में फाइनल ईयर की परीक्षाएं होगी जो संभवतः अप्रैल के मध्य में प्रारंभ होगी। तो सबसे पहली बात दोस्तों यह है कि अप्रैल के मध्य या अंत तक जो आपके फाइनल ईयर की परीक्षाएं हैं वो दोस्तों होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। चाहे आप यूजी फाइनल ईयर में हो अथवा पीजी फाइनल ईयर में, कोई सा भी संकाय हो, आर्ट्स कॉमर्स साइंस सभी की दोस्तों बात हो रही है। इस संबंध में कुलाधिपति कार्यालय की ओर से निर्देश भी जारी हुए हैं, जिसमें सभी विश्वविद्यालयों को लगभग एक समय पर परीक्षा कराने को लेकर के कहा गया। और आप देख सकते हैं कि दोस्तों जो आदेश जारी हुए हैं वो कुलपति नहीं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुलाधिपति के द्वारा जारी हुए हैं, यानी सीधा दोस्तों राज्यपाल के द्वारा ये आदेश सभी विश्वविद्यालयों को जारी किए गए हैं। इस संबंध में ब्रज विश्वविद्यालय के डिप्टी रजिस्ट्रार एवं परीक्षा प्रभारी डॉक्टर ए के पांडे ने बताया कि सरकार से ऐसे निर्देश है कि सभी विश्वविद्यालय लगभग एक समय पर परीक्षाएं करवाए। यानी दोस्तों परीक्षाएं जब भी अब शुरू होगी लगभग लगभग दोस्तों सेम ही टाइम पर स्टार्ट होगी, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से संबंध क्यों न रखते हो। दो से पाँच दिन का डिफरेंस रह सकता है, पर ऐसा नहीं होगा कि पंद्रह से पच्चीस दिनों का डिफरेंस या एक से डेढ़ महीने का डिफरेंस आपके एग्जाम के बीच में रहे। इससे शिक्षण सत्र पूरे प्रदेश में एक लय में रहेगा। इसी अनुसार हम परीक्षाओं को भी प्लान कर रहे हैं। फाइनल ईयर की परीक्षाएं पहले चरण में कराएंगे और संभवतः अप्रैल के अंत में होगी। ये दोस्तों जो ऑफिशियल बयान है वो आप देख सकते हैं, जो ए के पांडे जी है परीक्षा प्रभारी ब्रज यूनिवर्सिटी के, उन्होंने कहा है कि हम प्रयास करेंगे। संभवतः भी दोस्तों उन्होंने आगे लगाया है, अभी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, किंतु दोस्तों कोई ऑफिशियल अधिकारी जब यह बात कहता है तो मानकर चलिए उसके कुछ ना कुछ मायने अवश्य होते हैं। और उन्होंने कहा है कि अप्रैल के अंत में फाइनल ईयर की परीक्षाएं करवाएंगे और उन्होंने साथ में ये भी लिखा है पहले चरण में, यानी दोस्तों जो पहला चरण होगा यानी कि इस बार ये होगा हमेशा ये होता था कि सभी की जो परीक्षाएं हैं वो साथ में ही शुरू होती थी, लेकिन इस बार ये होगा लगभग लगभग अप्रैल एंडिंग मान लीजिए या मई फर्स्ट वीक मानकर चलिए, तब दोस्तों फाइनल ईयर की जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो जाएगी। और मई लास्ट तक दोस्तों अन्य जितनी भी कक्षाएं फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और पीजी प्रीवियस है उनकी भी प्रारंभ कर दी जाएगी। यह आप देख सकते हैं। आगे दोस्तों पाठ्यक्रम के बारे में भी उन्होंने बताया। कोरोना संक्रमण काल के कारण इस साल सभी संकाय के पाठ्यक्रमों में तीस प्रतिशत की कटौती कर दी है। सभी संकाय के नए सिलेबस भी तैयार कर ब्रज विश्वविद्यालय वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं। इस सत्र में विद्यार्थियों को सिर्फ सत्तर प्रतिशत पाठ्यक्रम की परीक्षा तैयारी करके ही देनी होगी। यानी ब्रज विश्वविद्यालय ने दोस्तों कहा है कि उन्होंने तीस प्रतिशत सिलेबस है उसमें कटौती कर दी है। हालांकि दोस्तों मेरा ब्रज विश्वविद्यालय से डायरेक्ट संबंध नहीं है, इसलिए मुझे इस बात की ज़्यादा जानकारी नहीं है। जो भी दोस्तों हमारे व्यूअर्स या हमारे परिवार के सदस्य है वो मुझे ये बात बताएं कि क्या ब्रिज यूनिवर्सिटी के द्वारा तीस प्रतिशत सिलेबस में कटौती करके सभी कक्षाओं के जो सिलेबस है वो वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। मैंने अभी सिलेबस देखा था, कई कई कोर्सों के दोस्तों मैंने देखा था सिलेबस अपलोड हो चुके हैं, लेकिन कितनी कमी की गई है उस बारे में मुझे इतनी जानकारी नहीं है। तो जो ब्रिज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है वो इस बारे में बताएं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि जो सिलेबस की कटौती तीस प्रतिशत की की गई है वो मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों बहुत कम है। इसके साथ साथ में यह हो सकता है कि जो पेपर पैटर्न है उसमें भी कुछ छूट दे दी जाए जिससे विद्यार्थियों को राहत मिले, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि अब जाकर के लगभग लगभग सभी विश्वविद्यालय और कॉलेज ओपन हुए हैं और लगभग दोस्तों ढाई महीने का टाइम ही आप मानकर चलिए कि विद्यार्थियों के पास है। इन दोस्तों पिचहत्तर से अस्सी दिनों के अंदर अंदर उन्हें अपने विश्वविद्यालय में या कॉलेज में दोस्तों वापस दस महीने बाद गए हैं तो वो भी थोड़ा सा रहता है। साथ ही साथ इसी समय में उनके एग्ज़ाम फॉर्म भी भरे जाने हैं, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी होने हैं और साथ ही साथ सत्तर प्रतिशत सिलेबस दोस्तों कवर हो पाना पिचहत्तर से अस्सी दिनों में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ऑनलाइन की बात करें कि ऑनलाइन स्टडी करवा दी गई है वो सभी विद्यार्थियों को, और जो कुलपति महोदय हो चाहे परीक्षा नियंत्रक महोदय उन्हें ज़मीन की जानकारी है वो जानते हैं, फिर भी यदि ऐसा कर रहे हैं तो दोस्तों ये गलत होगा मेरे अकॉर्डिंग। बाकी आपकी इस पर क्या राय है? और दोस्तों तीस प्रतिशत सिलेबस कटौती यदि इन्होंने की है तो हो सकता है कि अन्य विश्वविद्यालय भी सिलेबस कटौती करें, लेकिन इस प्रश्न से इस बारे में लेकर के है कि कई विश्वविद्यालयों ने अपना संशोधित पाठ्यक्रम जारी कर दिया है, लेकिन उसमें किसी भी प्रकार की कटौती नहीं की गई है। यानी वो हो सकता है एग्जाम पैटर्न को चेंज करें, लेकिन कुछ भी करें मेरे अकॉर्डिंग होना यह चाहिए कि राजस्थान के सभी विश्वविद्यालय सेम पैटर्न पर ही चले, जिससे कि विद्यार्थियों को किसी भी प्रकार का नुकसान किसी भी विश्वविद्यालय के विद्यार्थी को ना झेलना पड़े। तो ये दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही थी और केवल ब्रिज विश्वविद्यालय नहीं, राजस्थान के सभी विश्वविद्यालय के लिए ये बड़ी अपडेट है कि फाइनल ईयर की जो परीक्षाएं हैं वो अप्रैल अंत तक या फिर मई फर्स्ट वीक तक है वो प्रारंभ हो सकती है। पाठ्यक्रम में तीस प्रतिशत की कटौती की गई है। इस बारे में और भी कोई अपडेट परीक्षाओं से संबंधित या फिर पाठ्यक्रम से संबंधित किसी भी विश्वविद्यालय से आती है तो मैं आपको अपडेट करके आपको जानकारी दे दूंगा।
मैं धन्यवाद दूंगा दोस्तों उदय अग्रवाल जी को, जिन्होंने मुझे ये न्यूज़ है वो आज सुबह ही सेंड की है और मैंने ये वीडियो आप सभी के लिए बना दिया है। यदि आपके पास भी दोस्तों कोई अपडेट आती है तो आप मुझे मेरी ईमेल आईडी ऋतिक जैन सात सौ बावन at the rate Gmail dot com पर दोस्तों सेंड कर सकते हैं। जो भी दोस्तों मुझे न्यूज़ सेंड करेगा, जिससे यह होगा कि मैं लगभग दोस्तों सभी स्टूडेंट तक उस न्यूज़ को पहुंचाने का प्रयास करूंगा और जिसके द्वारा न्यूज़ सेंड की जाएगी उसका दोस्तों नाम मैं इस वीडियो में लूँगा। तो मैं फिर से एक बार उदय अग्रवाल जी को बहुत बहुत थैंक्स करता हूँ कि उन्होंने न्यूज़ को सेंड किया। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो अधिक से अधिक शेयर करें।